So hello friends, welcome back to new video. तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने थंबनेल देखा होगा कि मैं दिखा रहा हूँ एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो कि हो रही है प्ले स्टोर में पेमेंट मेथड को लेकर एक प्रॉब्लम हो रही है, लोगों के पेमेंट मेथड ऐड नहीं हो पा रहे। जैसे कि मैं आपको ये प्रॉब्लम करके दिखाता हूँ, कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम हो रही है पेमेंट ऐड करने में। जब हम पेमेंट ऐड करने जा रहे हैं तो उसमें आ रही है लोगों को दिक्कत। तो मैं पहले आपको प्रॉब्लम दिखाता हूँ कि किस टाइप की लोगों के साथ प्रॉब्लम आ रही है। तो ये देखिए, मैं यहाँ पर पेमेंट मेथड ऐड करने जा रहा हूँ। जैसे कि अपने फ़ोन में आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे कार्ड डिटेल डाल के अपना पेमेंट मेथड ऐड कर लेता हूँ। तो देखिए, मैं यहाँ पे अपनी कार्ड डिटेल डाल देता हूँ एक बार, और फिर आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम है जो कि क्या हो रही है। और इसी वीडियो में आपको उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी बता दूंगा कि उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या होगा, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा और बीच में स्किप मत करिएगा। तो देखिए, जैसे कि मैंने ये सब डिटेल यहाँ पे डाल दी है। अब मैं यहाँ सेव पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए, कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम शो हो रही है, आप ये देख पा रहे होंगे एरर आ रहा है, जबकि हमने अपनी सारी डिटेल सही भरी है, फिर भी एक यहाँ पर एरर आ गया है। ये एरर आप देख सकते हैं, your request is fail due to ये फलान ढिमकाना, ये आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, जबकि हमने सारी डिटेल एकदम करेक्ट भरी है, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और आपको बताता हूँ इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे करना है।
तो फ्रेंड्स, अब मैं बताऊंगा कि आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे करना है और बिल्कुल लीगल तरीका है, कोई इसमें हम टिप टिक्स एंड ट्रिक्स नहीं अपनाएंगे, जो लीगल प्रोसेस है वही करेंगे। तो हमने अब प्ले स्टोर अपना खोल लिया है। अब यह देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, नीचे देख सकते हैं ऑप्शन है हेल्प और फीडबैक। हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, हेल्प एंड फीडबैक पे। तो जैसे इस पर क्लिक करते हैं, देखिए कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आएगा। अगर ऊपर से रिलेटेड कोई इशू है तो आप क्लिक कर सकते हैं, आस्क the help community भी कर सकते हैं। इसके नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, रिपोर्ट एन इशू और मेक अ सजेशन। तो रिपोर्ट एन इशू पे क्लिक करके आपके पास कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आएगा। हम अदर पे क्लिक करते हैं, फिर यहाँ देखिए अदर पे क्लिक करा। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपको अपनी प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करना है। देखिए, could you describe your issue, तो जो भी आपका इशू है वो आपको लिख देना है। तो देखिए आप यहाँ से भी कर सकते हैं, पर ये नहीं करूँगा मैं, आज करूँगा आस्क the help community. इससे हम मेल के द्वारा उनसे हेल्प लेंगे। तो देखिए यहाँ पर उससे ज़्यादा डिटेल यहाँ पे मांग रहा है ये, टेल अस your question, आपका क्वेश्चन क्या है। तो जो भी आपकी प्रॉब्लम हो उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि हमारा अपना पेमेंट मेथड ऐड नहीं हो रहा था, जैसे कि हम अपना वीज़ा कार्ड ऐड करना चाह रहे थे वो ऐड नहीं हो रहा था, और अदर पेमेंट ऐड करने में भी प्रॉब्लम आ रही थी। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम को पूरा डिस्क्राइब कर देना है आपको अपनी लैंग्वेज में। आप चाहे तो प्रॉपर इंग्लिश में भी कर सकते हैं, चाहे तो हिंदी में भी कर सकते हैं, आपको जैसा लिखना हो आप लिख सकते हैं। और यहाँ पर आप अपनी उस प्रॉब्लम की फ़ोटो भी अटैच करना चाहें तो एक फ़ोटो भी अटैच कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, इससे आप फ़ोटो अटैच कर सकते हैं। और आपको अपनी प्रॉब्लम डिटेल में डिस्क्राइब कर देनी है, जो जो भी प्रॉब्लम आ रही है आपको। तो जैसे आप प्रॉब्लम लिख ले देख लीजिए, जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ आप चाहे तो वैसे वैसे लिख सकते हैं, या आप चाहे तो अपने तरीके से भी लिख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पर लिख के आप चाहे तो ये देखिए इमेज का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, इसे अटैच कर सकते हैं, पर फिलहाल मुझे अटैच नहीं करना है। तो ये देखिए आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है, आपका किस टाइप का पेमेंट प्रॉब्लम है। तो हमारा पेमेंट प्रॉब्लम है तो सेलेक्ट कर लिया हमने। अब नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है अपने को, नेक्स्ट करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट में ये पूछ रहा है क्या प्रॉब्लम आ रही है पेमेंट में, अपडेट, वेरीफाई, परचेज, अदर, ये वो। तो हम देखिए यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं इस पर ऐड पेमेंट मेथड पे। तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट स्टेप ब्लू कलर का है, इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे इस पर क्लिक करते हैं देखिए कुछ इस टाइप का check similar like this problem, मतलब इसमें से कोई देख लीजिए, अगर सिमिलर प्रॉब्लम हो तो उसको क्लिक कर लेना है और फिर आपको नीचे नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर लेना है। तो देखिए नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपका प्लेटफॉर्म पूछ रहा है कि आप किस में अपना यूज़ कर रहे हैं प्ले स्टोर। तो हम एंड्रॉयड में यूज़ कर रहे हैं तो एंड्रॉयड पे क्लिक कर लेंगे। अगर आप कुछ और डेस्कटॉप या फिर आई आईफोन वगैरह यूज़ करते हो तो उसे अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब ये देखिए एक रिकैप्चा मांग रहा है, तो यहाँ पर रिकैप्चा रख के अपना पोस्ट कर देंगे अपन इस प्रॉब्लम को। तो जैसे आप पोस्ट पे क्लिक करेंगे उसके पास मेल पहुंच जाएगी उसकी, जो भी आप ये कर रहे हैं, और आपको within in twenty four hours reply मिलेगा प्ले स्टोर की तरफ से कि आपकी प्रॉब्लम का क्या है सोल्यूशन। मेरा रिप्लाई आया था ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद, पर उसमें मेरी प्रॉब्लम तो पूरी सही नहीं हो पाई थी, तो मैंने उन्हें वापस से एक मुझे हेल्प मिली थी उनकी तरफ से, तो मैंने उसके ज़रिए यूज़ करके अपना मतलब ये जो प्रॉब्लम है उसे सही कर ली थी। तो आपको मेल में एक हेल्पर मिलेगा जो कि आपकी हेल्प करेगा प्रॉपर तरीके से, तो आप वो देख लीजिएगा। और मेरी प्रॉब्लम सही हो गई थी, दो तीन दिन लगे थे, हो गई थी सही, आपकी भी हो जाएगी। बस आपको सही से मेल वेल करना है और प्रॉपर तरीके से चैट करना है आपको।